नेक्स देखो हमारे पास है exercise 3.2 जिसमें देखो क्या दिया हुआ है नीचे दी गई अकरिती को देखकर लिए अब जो अकरिती है वो हमें ये दी वही है जैसे ये आपकी y-axis है और ये आपकी x-axis है अब ये y-axis और x-axis में पॉइंट्स देखो कौन-कौन से दिये हैं आपको b d दिया है, h दिया है, m दिया है, e दिया है, g दिया है, c दिया है, d दिया है ये सारे पॉइंट्स दिये है, l दिया है इन पॉइंट्स को आपने निकालना है ठीक है तो अब ये जैसे हमें सबसे पहले दिया है b के निर्देशांक, b के निर्देशांक देखो कौन से अब इसमें देखो X की इतनी value बनेगी X की बनेगी minus 5 जो left side होता है उसमें minus के numbers होते है जो down होता है उसमें भी minus के numbers होते है जो right side होता है उसमें positive numbers होते है और जो upward होता है उसमें भी positive number होते है अब ये पूरी y axis है ये पूरी x axis है अब सबसे पहले उन्होंने पूछे हैं हमसे B के निर्देशांक जो B point है वो कौन सा बनेगा अगर हम देखें तो X की सबसे पहले value कितने आएगी minus 5, Y की value आएगी 2 तो minus 5 और 2, minus 5 और 2 जे आएंगे B के निर्देशांक अब दूसरा देखो C के निर्देशांक C के निर्देशांक जो है कितने बढ़ेंगे X की value है 5 और Y की value minus 5 है तो C के निर्देशांक कितने बन जाएंगे 5 और minus 5 5 minus 5 चलो next देखो निर्देशांक minus 3 minus 5 द्वारा पहचाना गया बिंदू अब minus 3 minus 5 कहा होगा यह minus 3 है यह minus 5 है तो वो कौन सा बिंदू हुआ E बिंदू बिंदू E अगला देखो निर्देशांक 2 minus 4 द्वारा पहचाना गया बिंदू 2 minus 4 2 minus 4 द्वारा पहचाना गया बिंदू वो कौन सा पहचाना गया G बिंदू बिंदू G अब नेक्स देखो D का बूज जो बूज होता है उसको इंग्लीश में आप सिसा कहते है मतलब value of X X का मान तो D में X का मान देखो कितना है सबसे पहले देखो D पॉइंट कहां पे आता है यह D पॉइंट तो इसमें X का मान कितना है 6, 6 नमबर तो 6 नमबर फिर बिंदू X का कोटी कोटी का मतलब होता ओडिनेट ओडिनेट मतलब Y का मान तो H बिंदू में Y का मान देखो यह H बिंदू इसमें Y का मान है –3 तो यहां कितना आ जाएगा –3 –3 नमबर एल के निर्देशांग बनाओ जो L point है उसमें X 0 है क्योंकि वो Y के उपर है तो X अगर 0 है तो Y इतना है 5 तो 0 5 तो इसके निर्देशां कितने होएंगे 0 5 M के निर्देशां कि बनाओ जो M है उसके M point यहाँ पे है उसके निर्देशां कितने है उसमें आपका Y 0 है तो X आपका माइनस 3 है तो कितना बन जाएगा यह माइनस 3 0 तो यह है आपका चित्र आकरिती दीवी है जिसमें points भी है इन points के आपने निकालना है इसको upload करना है इसके उपर